hello dosto, आज की इस video में हम लोग देखने वाले हैं आरोही क्रम और अवरोही क्रम। बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन रहता है कि कौन सा बढ़ते क्रम है, कौन सा घटते क्रम है। तो देखिए दोस्तों, इसके लिए मैं आप लोग को एक ट्रिक भी बताऊंगा और उस ट्रिक की मदद से आप लोग एक झटके में पहचान लेंगे कि किसे हम बढ़ते क्रम कहेंगे और किसे हम घटते क्रम कहेंगे। तो देखिए दोस्तों, पहले मैं आप लोगों को बता दूँ कि कौन बढ़ते क्रम होता है और कौन घटते क्रम होता है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर लिखा है आरोही क्रम, इसको हम लोग कहते हैं दोस्तों बढ़ते क्रम। ट्रिक मैं बाद में बताऊँगा, पहले आप लोग समझ लीजिए कौन बढ़ते हैं और कौन घटते हैं। देखिए ये है बढ़ते क्रम और ये है घटते क्रम। अब देखिए दोस्तों, मैंने तो आप लोगों को यहाँ बता दिया कि आरोही मतलब बढ़ते क्रम होता है, लेकिन आप लोग इसको याद कैसे रखेंगे, इस वीडियो को देखने के बाद आप शायद भूल जाएं। तो देखिए दोस्तों, मैं इसके लिए आप लोगों को एक ट्रिक बताता हूँ। देखिए इसका पहला लेटर है आ और इसका पहला लेटर है अ। अब देखिए यहाँ पर मैं लिखता हूँ अ और आ। अब देखिए आप लोगों ने बचपन में अ आ ई छोटी बड़ी ई पढ़ा होगा। तो देखिए उसमें सबसे पहला क्या आता है, तो अ आता है। और यह कौन से स्थान पर आता है, तो पहले स्थान पर आता है। यह कौन से स्थान पर आता है, दूसरे स्थान पर आता है। तो देखिए इन दोनों में बड़ा कौन है, आ बड़ा है। बड़ा है कि नहीं, पहले ये है तो ये छोटा हो गया, बड़ा कौन है, आ। तो इसको हम लोग कहते हैं दोस्तों बड़ा, बड़ा वाला क्रम यानी बढ़ते क्रम। इसको क्या कहते हैं, ये है छोटा, तो इसको हम लोग छोटे क्रम नहीं कहते हैं, इसको हम लोग कहते हैं घटते क्रम। तो देखिए आ से बन गया बड़ा यानी बढ़ते क्रम। आ मतलब आरोही मतलब कि बड़ा है, बढ़ते क्रम हो जाएगा। और मतलब क्या है, ये छोटा है, छोटे क्रम नहीं कहेंगे इसको, छोटा वाला क्रम नहीं कहना है, हम लोग को क्या कहना है, ये घटते क्रम। और देखिए दोस्तों, इसकी यही ट्रिक है, आप लोग इसी के मदद से याद कर सकते हैं। आ मतलब हो गया बड़ा यानी बढ़ते क्रम, अ मतलब हो गया छोटा यानी छोटते क्रम, घटते क्रम। अब देखिए हम लोग यहाँ पर दो एग्जाम्पल दिए हुए हैं, पहले हम लोग इनको सोल्व करते हैं। देखिए दोस्तों, आरोही का मतलब मैंने क्या बताया आप लोगों को, बढ़ते क्रम, मतलब इसको हमें क्या लिखना है, बढ़ा लिखना है। मतलब जैसे पहले छोटा आएगा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, ऐसे ही बढ़ता जाएगा। सबसे पहले क्या आएगा, छोटा आएगा और ऐसे बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा। इसमें क्या होगा, अवरोही में क्या मैंने बताया, ये छोटा है घटता जाएगा, मतलब सब पहले सबसे बड़ा आएगा, फिर घटेगा, फिर घटेगा, ऐसे ऐसे घटता जाएगा, घटता जाएगा। और यहाँ में क्या हो रहा है, ये बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है। अब देखिए हम लोग यहाँ पर दो एग्जाम्पल दिए हुए हैं, इनको सोल्व करेंगे, हमको क्वेश्चन समझ में आ जाएगा। देखिए यहाँ पर क्या दिया हुआ है, नौ कॉमा बीस कॉमा दो कॉमा सात कॉमा चार। हमें इसको किस क्रम में लिखना है, बढ़ते क्रम में लिखना है, आरोही क्रम में लिखना है। तो क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग इसमें छोटा ढूंढेंगे। सबसे छोटा कौन है सर जी, तो दो। यहाँ पर क्या लिखेंगे दोस्तों, दो कोमा, उससे बड़ा कौन है, दो से बड़ा है, बड़ा है चार। यहाँ पर क्या लिखेंगे, चार। अब चार से बड़ा कौन है, कौन है, कौन है, सात। तो यहाँ पर लिखेंगे सात। सात से भी बड़ा कौन है, नौ है। तो यहाँ पर लिखेंगे नौ।
अब नौ से भी बड़ा कौन है, कौन है, कौन है, बीस। तो यहाँ पर क्या हो गया दोस्तों, बीस। अब देखिए यह क्या है, पूरा बढ़ता हुआ क्रम है, ऐसे छोटे से बड़ा हो जा रहा है, हो जा रहा है। अब देखिए दोस्तों दूसरा क्वेश्चन भी हम लोग वैसे ही करेंगे। क्या करेंगे, सबसे पहले छोटा ढूंढेंगे, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, ऐसे ही क्या करेंगे, आरोही क्रम में हम लोग को करना है। तो देखिए इसमें सबसे छोटा कौन है, कौन है, कौन है, बासठ है। तो हम लोग क्या लिखेंगे, बासठ कोमा बासठ से भी बड़ा कौन है, तो अंठानवे है। तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, अंठानवे। अंठानवे से भी बड़ा कौन है, कौन है, कौन है, कौन है, एक सौ पाँच है। तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, एक सौ पाँच। एक सौ पाँच से भी बड़ा कौन है, कौन है, कौन है, एक सौ आठ। तो एक सौ आठ लिखेंगे कोमा एक सौ आठ से भी बड़ा कौन है, कौन है, कौन है, एक सौ बारह। तो क्या लिखेंगे, एक सौ बारह। ये हो गया दोस्तों हम लोग का बढ़ता हुआ क्रम यानी कि आरोही क्रम। बस दोस्तों आप लोग इस ट्रिक को पकड़े रहिएगा कि अ मतलब है यहाँ पर पहला यानी कि छोटा, आ मतलब है दूसरा यानी बड़ा यानी कि बढ़ते क्रम। अब देखिए दोस्तों हम लोग चलते हैं अवरोही क्रम पर। अब देखिए दोस्तों अवरोही का मतलब क्या मैंने बताया कि अ मतलब है पहला यानी कि छोटा, मतलब क्या हुआ, घटते क्रम यानी कि छोटते क्रम। छोटता क्रम भी कहेंगे तो आप लोग को याद करने के लिए अच्छा है, छोटते क्रम यानी कि घटते क्रम। अब देखिए हम लोग क्या करेंगे, घटाएंगे। पहले क्या करेंगे, बड़ा करेंगे, उससे फिर छोटा, उससे फिर छोटा, यानी कि ऐसे घटाएंगे, छोटा छोटा करते जाएंगे। तो क्या करेंगे, पहला क्वेश्चन हम लोग का चौदह कोमा सात कोमा पाँच कोमा नौ कोमा एक कोमा चालीस। तो इसमें क्या करेंगे दोस्तों, हम लोग सबसे पहले बड़ा ढूंढेंगे। इन सब में सबसे बड़ा कौन है, चालीस। तो इसको क्या लिखेंगे, पहले चालीस। अब चालीस से हल्का सा छोटा कौन है, कौन है, कौन है, कौन है, चौदह। तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, चौदह। अब चौदह से भी हल्का छोटा कौन है, कौन है, कौन है, नौ। तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, नौ कोमा नौ से भी हल्का सा छोटा कौन है, सात। तो यहाँ पर लिखेंगे सात कोमा सात से भी हल्का सा छोटा कौन है, पाँच। पाँच से भी हल्का सा छोटा कौन है, एक। ये हो गया दोस्तों हम लोग का घटते क्रम। देखिए यहाँ पर घट रही हैं संख्याएं, पूरे बड़े से क्या हो रही हैं, घटती जा रही हैं, घटती जा रही हैं। तो ये क्या हो गया दोस्तों, अवरोही क्रम। अब देखिए दोस्तों हम लोग का दूसरा क्वेश्चन है, इसको भी हम लोग वैसे ही करेंगे। क्या करेंगे, सबसे पहले बड़ा ढूंढेंगे। सबसे बड़ा कौन है, पाँच सौ इकतीस। तो इसको यहाँ पर लिखेंगे, सबसे पहले इसी को लिखेंगे पाँच सौ इकतीस कोमा पाँच सौ इकतीस से हल्का सा छोटा कौन है, चार सौ बीस। चार सौ बीस हो गया कोमा चार सौ बीस से हल्का सा छोटा कौन है, एक सौ बारह। तो क्या लिखेंगे, एक सौ बारह कोमा एक सौ बारह से हल्का सा छोटा कौन है, तिरपन। क्या लिखेंगे, तिरपन कोमा तिरपन से कौन बच गया है भाई, लास्ट में कौन बचा हुआ है, चौवालीस। तो यहाँ पर इसको ऐसे लिख देंगे। और ये हुआ दोस्तों हम लोग का घटते क्रम यानी कि अवरोही क्रम। तो देखिए दोस्तों बस आप लोग को दो ही चीज़ें याद रखनी है, एक तो बढ़ते क्रम और दूसरा है घटते क्रम। अब लेकिन आप लोग को ट्रिक से मैंने बताया, ये ट्रिक आप लोग को बड़े ही ध्यान में रखनी है। अगर ये ट्रिक आपके दिमाग में है तो आप लोग अवरोही और आरोही क्रम में कभी भी कंफ्यूज नहीं होंगे। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप लोग को वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।